दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे हम पॉइंट दबाकर ये जो नस पे नस चढ़ जाती है ना उसको ठीक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्रैम्प्स आपने देखा होगा ना, कभी-कभी हमें भी आ जाता है। क्या होता है ना, हम एकदम से उठे, उठते टाइम हमारे टांग में नस पे नस चढ़ जाएगी इस तरीके से, और हमें इतना भयंकर दर्द होगा, या हमने हाथ उठाया और हाथ पे हाथ इस तरीके से दर्द होने लग जाए, नस चढ़ जाएगी। फिर हम इसको इस तरीके से दबाएंगे, इस तरीके से मसलेंगे, या पैर में आ जाए इस तरीके से करेंगे। शरीर के किसी भी हिस्से में यदि आपको नस पे नस चढ़ रही है तो आज एक पॉइंट लेके आया हूं जिसको मात्र दबाने से ही ना आपकी ये नस जो नस चढ़ गई है ठीक हो जाएगी। किसी तरह की पेन किलर की आवश्यकता नहीं है, किसी तरह की मलहम की आवश्यकता नहीं है। और यदि आपको हर टाइम चढ़ी रहती है, मतलब कई व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनको ना बहुत ज़्यादा क्रोनिक प्रॉब्लम हो जाती है, मतलब हर टाइम उनको ना ऐसे कभी यहाँ चढ़ रही है, कभी यहाँ चढ़ रही है, कभी पैरों में, कभी हाथों में, उनको इतनी ज़्यादा पीड़ा होती है दोस्तों, व्यक्ति से रहा नहीं जाता, इतनी ज़्यादा दर्द होती है। यदि आप मान लीजिए हमारे एक सिंगल पैर में ही नस पे नस चढ़ जाए तो हमें कितना दर्द होता है। और उन व्यक्तियों को जिनको ये प्रॉब्लम बन चुकी है क्रैम्प्स की, उनकी तो शरीर में कहीं भी प्रॉब्लम आ जाती है, कहीं भी नस पे नस चढ़ जाती है, क्योंकि जो नस है ना उनकी बहुत ज़्यादा वीक हो चुकी है, जिसकी वजह से कहीं भी चढ़ जाती है वो। कभी इधर चढ़ जाएंगी, कभी इधर चढ़ जाएगी, कभी पैर में चढ़ जाएगी, कभी पीछे पीठ पे चढ़ जाएगी, कभी इधर चढ़ जाएगी। मतलब किसी भी हिस्से में अगर नस पे नस चढ़ रही है ना तो बड़ी भयंकर पीड़ा होती है। और व्यक्ति को जिसको पुरानी बीमारी हो गई है उसकी तो वैसा हालत खराब है। तो आज जो पॉइंट लेके आया हूं ना, अगर उस व्यक्ति ने डेली दबाना चालू कर दिया तो व्यक्ति की ना ये प्रॉब्लम कितनी पुरानी हो जड़ से ठीक हो जाएगी। और ये पॉइंट तो इमरजेंसी पॉइंट है। यदि आपको अभी टाइमिंग आ रही है ना, नस पे नस चढ़ गई, तो मसलने की और पेन किलर की आवश्यकता नहीं है, आपको आवश्यकता है पॉइंट की। पॉइंट दबाते ही तुरंत नस पे नस जो चढ़ गई ना उतर जाएगी। आप करके देखना, बहुत इफेक्टिव पॉइंट है। यदि मान लीजिए आपके इस वाले हिस्से में, राइट हैंड साइड वाले हिस्से में, यहां से लगा लीजिए नाक के इधर वाले हिस्से में, चाहे वो इस वाले फेस पे हो, चाहे गर्दन में हो, चाहे हाथ में हो, चाहे इधर हो, चाहे पैरों में हो, कहीं भी आपको नस में नस चढ़ रही है ना, तो उसका पॉइंट इस वाली फिंगर में, जी हाँ दोस्तों, इस वाली फिंगर में, मिडल फिंगर में आपने क्या करना है, ये इस तरीके से इसको ग्लू बना कर इस तरीके से दबा दे, तुरंत तुरंत की तुरंत ही इधर वाले हिस्से में जो नस चढ़ गई है ना, कहीं भी चढ़ गई हो, चाहे चाहे पैर में, चाहे हाथ में, चाहे पेट में, चाहे बाजू में, चाहे चेहरे पर, किधर भी, तुरंत उतर जाएगी इधर दबाते ही। इस तरीके से कुंडा किया और दबा दिए जोर से, तुरंत नस पे नस ठीक। और आप कहते हैं यदि इस वाले हिस्से में आ जाए फिर क्या करें, फिर भी यही फिंगर लेनी और इस तरीके से दबा देने। मतलब इस साइड वाले हिस्से के लिए ये वाली फिंगर, इस वाले साइड के लिए ये वाली फिंगर। आप दबा के देख लीजिए, चमत्कार आपको खुद महसूस होने लग जाएगा। तुरंत आप इसका असर देखोगे। अगर आपको इस वाले हिस्से में आ रहा है ना, तुरंत दबा देना, ठीक हो जाएगी नस में नस। और यदि आपको दोनों साइड पूरी बॉडी के अंदर आता है तो आपको क्या करें, आपको डेली दो से तीन मिनट इधर इस तरीके से देना प्रेशर। देखिए इस, इस साइड और इस साइड नखून के साइड साइड, और दो से तीन मिनट इधर। यदि पूरे शरीर में आती है हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगी। ये तो हुई दोस्तों प्रेशर की बात। अब बात करेंगे मैग्नेट थेरेपी की। तो इसके लिए दोस्तों हमें चाहिए ब्यूल मैग्नेट। ये एक तरह से होती है येलो और एक तरह से होती है व्हाइट। और लेंगे दोस्तों सेम पेपर टेप। अब बात करें मैग्नेट का कौन सा हिस्सा स्किन को टच करेगा, कौन सा हिस्सा में बाहर से दिखेगा। तो दोस्तों आपने येलो ने स्किन को टच कराना कैसे, यहाँ पे एक लगा देंगे इस तरीके से और एक हम लगा देंगे इस तरीके से यहाँ, देखिए यहाँ लगा दिया और इसी तरीके से हमने यहाँ लगा देना है। अगर एक साइड वाले हिस्से में आ रहा है तो इधर कर देंगे, अगर इधर आ रहा है तो इस वाले में कर देंगे। और यदि बॉडी के किसी भी हिस्से में कभी भी आ जाता है तो दोनों फिंगर में आप लगा लीजिए, कोई नुकसान नहीं है, फायदा ही फायदा है। तो देखा ना क्रैम्प से हम कैसे घर बैठे सिंगल पॉइंट दबाकर ठीक कर सकते हैं। दोस्तों acupressure का मजा ही अलग है। यदि आपने कर लिया ना, समझ लिया और अप्लाई करने लग गए, आपकी बीमारियां दूर हो जाएंगी। बहुत जबरदस्त पॉइंट आप करके देखिए। मैग्नेट्स मंगाने के लिए संपर्क करें seven eight four double zero four two seven five three. Video अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, फिर मिलूंगा आपसे किसी नई वीडियो पे, किसी नए टॉपिक पे। नमस्कार।